So guys, अगर आप भी radimate जैसा inner hijab cap बनाना चाते हैं, तो आप rocks बुल्कुल सही वीडियो पर आए हैं तो देखें मेरा black color का Radimate Cap है जिसको देखकर, मैंने ये red color का inner hijab cap ready किया है और इस वीडियो में आपको मैं बहुत आसानी के साथ ये कैप बनाना सिखाऊंगे वीडियो को बिना इसकिप कियो हुए एंड तक जरूर देखें और वीडियो पसंद आई है तो लाइक करके शेयर जरूर करें साथे साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजे क्योंकि मैं हमेशा इस तरह की वीडियो कैप जैसा ही कैप बनाना है तो आप मेरे फॉर्मूले के अकॉर्डिंग इसको स्टिच कर सकते हैं बिल्कुल ही आपका प्रिफ फिट आएगा जो मैजर्मेंट वीडियो में दिखाया गया है इस मैजर्मेंट को सभी यंग गर्स और लेडिस बना सकती है यहिनी 10-12 साल की लड़कियां भी इसको पहन सकती है क्योंकि इसको हमने जर्सी फैबरिक के सांद बनाया है सो मैं यहां पर जर्सी फैबरिक का यूज़ कर रही हूँ आप चाहे तो उसको लाइकरा या फिर हौजरी फैबरिक से भी कर सकते हैं, तो मेरा जो फैबरिक है ज़स्ट लाइक रिडिमेट फैबरिक जैसा ही है अगर आपके पास इस तरह का फैबरिक नहीं है, तो आप पुरानी टीशिट के साथ भी इसको रेडि कर सकते हैं एड़ इसके बाद मैंने रेड कलर की ये बारिक वाली लैसली है, अब देखिए वीडियो को पॉस करके, आप मेरे फैब्रिक का डाइमेंशन यहां पर चैक कर सकते हैं, मैंने कितना फैब्रिक इसको कट कर लिया है, आगे मैं वीडियो में भी आपको बताऊंगी कि यह कितना फैब्रिक और इसको किस तरह से कट करना ह तो यहां पर मैंने यह double fold fabric लिया है इसकी जो लंबाई है इस तरह से 6.5 इंच है और इसकी जो इस तरह से चोड़ाई है वो 12 इंच है तो इस वाले fabric से हम अपने tie वाला portion बनाएंगे यानि back side में जो यह tie होगा इसके बाद आगे की तरफ जो हमारा portion रहेगा यानि forehead वाला इसक जो लंबाई है वो मैंने 6.5 इंच लिया है तो दिखें दोनों की लंबाई हमने यहां पर 6.5 इंच लिया है इस तरह से लंबाई 6.5 इंच रहेगी और इसकी चोड़ाई जो है वो 5 इंच है और इसकी चोड़ाई 12 इंच है आप चाहे तो इसको दो पीस ना लेकर एक ही पी है दोनों की वो साड़े 6 इंच है अब मैं आपको दिखा देती हूं इनकी लंबाई और चोड़ाई किस तरह से लेने होगी लेकिन इससे पहले जो हमारा बैक वाला पोर्शन रहेगा उसकी लंबाई चोड़ाई भी आपको दिखा देती हूं तो दिखी इसकी जो चोड़ाई है हमने वो साड़े 3 इंच ली है और इसकी लंबाई है वो मैंने 8 इंच ली है और ये वाला पीस भी हमारा डबल फोल्ड है तो तीनों पीस को मैंने double fold करके ही लंबाई चोड़ाई दिखाई है अब दिखिए black वाले में जो front वाली side है इसमें हमारे दो piece थे जो दो आगे इस तरह से आ जाएंगे और ये हमारा back वाला part रहेगा जो इससे बनेगा अब सबसे पहले हमने अपने cap का आगे वाला हिसा ready कर लेना है तो उसके लिए मैं आपको दिखा देती हूँ दिखिए front में हमारे 3 पार्ट है तो ये center का है जो हमारे forehead पर आएगा इस तरह से पहले इसको double fold कर लेंगे और इसकी चोड़ाई हमने इससे आदा इंची ली है extra तो इसकी जो चोड़ाई है वो आप इस तरह से भी ले सकते हैं पहले double fold कर लेंगे center से और यहां से जितना भी आएगा उसमें half inch extra कर लेंगे तो ये साड़े 4 inch है half inch extra लिया है तो ये हो गया 5 inch तो ये मैंने इसलिए 5 inch लिया है आप forehead वाले piece की लंबाई देखेंगे तो ये वाला जो joint है यहां से आगे से पीछे तक इसकी लंबाई ले लेंगे तो इसकी जो लंबाई है वो 6 inch आई है तो आदा इंच extra ले लेंगे तो इसलिए मैंने इसको 6 inch लिया है अब देखिए हमने अपना front वाला जो part ready करना होगा उसमें सिर्फ हमने एक cut लगाना है तो सबसे पहले मेरा ये जो ready made cap है इसको मैं आगे से double fold कर लूँगी और इसको पिल लगा लूँगी ताके ये उधर उधर ना भागे तो पिल लगा कर हम इसको अच्छे से secure कर लेंगे इस तरह से मैंने पिल लगा ली है अब मैं आपको एक बार फिर्ट बता देती हूँ देखिए ये half में fold कर लिया है अब यहां से half में हमने इसका measurement लिया तो ये साड़े 4 inch आया है half inch extra लेकर हमने इसको 5 inch की चोड़ाई पर cut किया है बात रही लंबाई की तो लंबाई आप इस तरह से भी ले सकते हैं यहां से यह जो joint है सिलाई वाला यहां से आगे से हमने start करना है और यहां तक इसकी length लेनी है तो यह change आयी थी तो मैंने इसको 6 inch ले लिया है तो देखिए यहां पर मैं आपको बार बार बता रही हूँ ताके कोई confusion न रहे अब देखिए जहां से हमारा cap पीछे की तरफ बंदेगा उसकी cutting करनी है बस तो यहां से देखिए इसकी जो चोड़ाई है वो 4 inch आई है तो मैं 4.5 चार इंच ले रही हूँ तो यहां पर हमने 4.5 चार इंच पर माक किया है इसके बाद नीचे से इस तरफ हमने एक माक करना है इधर quarter inch फैबरिक छोड़ते हुए और आगे भी हम quarter inch फैबरिक छोड़ते हुए एक माक करेंगे और इस माक को हम उपर वाले माक पर गुलाई देते हुए मिलाएंगे जैसे हम अपना neck या फिर armhole कट करते हैं इस तरह से shape देकर अब हमने इसके cutting कर लेनी है आप चाहे तो ये वाला माक direct cap लगकर भी कर सकते है इसके गुलाई के लिए तो इस तरह से इसके cutting हो चुकी है इसको seal देना है तो side से यहां से fabric पकड़ेंगे और seal देंगे तो guys मेरा jersey fabric है तो काफी stretchable fabric है बट कुछ लोगों के इस तरह के fabric पर machine नहीं चलती तो आप उस पर 11 नंबर की needle भी use कर सकते हैं I mean जो stretchable fabric होते हैं सिलाई में दिक्कात आती है जिन लोगों की machine की तो वो 11 नंबर की needle भी use कर सकते हैं या फिर paper का भी use कर सकते हैं अब देखिए center वाले part में हमने दोनों side में ये part जोड लिये हैं अब इसकी stitching करनी है तो पहले हम इसको बिल्कुल सीदा सिल लेंगे यहां से quarter inch fabric single fold करेंगे तो double fold करने की कोई ज़रोत नहीं है क्योंकि इसके धागे नहीं निकलते हैं बस हमने इसको single fold करना है और एक pair के जो दबाव है वो लेकर हमने नीचे तक सिलाई कर देनी है फिलहाल जो हम सिलाई कर रहे हैं ये बिल्कुल सीधा है और ये वाला part हमारे forehead पर आएगा इसके बाद देखिए गोलाई वाली जो side यहां भी हमने कपड़े को सिर्फ single fold करना है और इसकी जो चोड़ाई है वो one foot रहेगी अब इस पर भी हमने सिलाई कर लेनी है तो ये जो गोलाई वाली side ये दो है तो पहले इस side में कर लेंगे और उसके बाद अब हम इसकी सिलाई दूसरी side भी कर लेंगे तो इसकी सिलाई भी जो है वो यहां भी बिल्कुल इसी तरह से होगी तो simply हमने single fold करके इसकी इस तरह से सिलाई कर लेनी है अब हमने अपनी last लेनी है तो दिखिए front वाला part है यहां तक ही हमने यह last लगानी है तो दोनों side से आदा इंच extra लेकर cut कर लेंगे और starting में भी इसको थोड़ा सा अंदर की तरफ fold करके यहां से सिलना start करेंगे अब end में भी इसको हमने half inch अंदर की तरफ fold कर देना है और सिलाई को अच्छे से lock कर देना है last लगाने के बाद यह कुछ इस तरह से दिखेगा और यह last हमारे forehead पर आएगी इसके बाद अब हमने इसका back वाला part ready करना होगा तो यह वाला जो fabric है हमारे back portion में आएगा तो उसके लिए अब हम फिर से अपना चोड़ाई लेंगे तो चोड़ाई के लिए हम इसको open कर लेंगे तो इस तरह से हम जब open करेंगे तो यह जो चोड़ाई है यहां से इंची tape रखना है यहां तक और इससे भी 1,5 inch extra ले लेंगे तो यह हमारा लगबग 3 inch आया है तो 3 inch पर हमने यहां से mark करना है तो इस 3 inch के mark को उपर सीधा कर देंगे और इसके बाद अब हमने इसमें गोलाई देनी है जैसे हम neck पर अपने गोलाई देते हैं या फिर armhole की गोलाई देते हैं ऐसे गोलाई देकर अब हमने इसकी cutting कर लेनी है cutting करने के बाद अब हमने इसको center में notches लगाने हैं तो यहाँ पर एक छोटा सा cut लगा देंगे यह हमारा center हो गया है आप cut नहीं लगाना चाहते तो direct center में एक chalk का mark भी कर सकते हैं इसके बाद अब हम अपना front वाला part लेंगे इसको भी पीछे से double fold करके पकड़ेंगे और इसमें भी एक center का mark कर लेंगे तो मैं छोटा सा notch लगा रही हूँ तो यहाँ पर भी मैं chalk करके दिखा देती हूँ इस तरह से दोनों center एक दुसरे के सामने रहेंगे तो इस तरह से हमने इसको सामने रखकर पकड़ना है अब हमने इसमें पिल लगा देनी है तो यहाँ पर आप धियान से देखिए जो center है एक दुसरे के सामने रहेंगे और इस center पर अब हमने इसमें पिल लगा देनी है ताके जो center है इदो दो ना भागे और जो गोलाई है फैबरिक की वो बराबर रहे इसके बाद दोनों साइट से किसी भी तरफ ऐसे हमने गोल करते हुए इसकी लेंद को चेक करना है और जहां तक आएगा वहीं से पकड़के इसकी सिलाई लगानी है तो आगे से लगबग ये लगबग हाफ इंच एक्स्ट्रा हो जाएगा यहां से तो आगे की तरफ आदा इंच एक्स्ट्रा निकालने के बाद इसकी पीछे तक सिलाई कर देंगे और इस साइट से भी ये आदा इंच एक्स्ट्रा निकल जाएगा इस तरह से पूरी में हमने सिलाई लगा दी है अब मैं आपको दिखा देती हूं सिलने के बाद ये कुछ इस तरह से रहेगा सीधी तरफ से ये देख सकते हैं आप so guys ये गोलाई वालो जो पाटे आपको थोड़ा धीरे-धीरे सिलना है हाला कि मैंने थोड़ा स्पीड में करके दिखाया है सो सिलने के बाद देखे ये फ्रंट से ऐसा रहेगा और जो इसकी रॉंग साइड रहेगी वो कुछ इस तरह से रहेगी इसके बाद यहां से देखें आप यहां से आदा इंच एक्स्ट्रा फैबरिक निकला है सो इसमें हमने लास्टिक लगानी है तो यहां हलकी वाली यानि पतली वाली लास्टिक लेनी है वन फूट चोड़ी अब इसमें हमने चैक कर लेना इसकी लास्टिक की लंबाई कितनी है सो इसी के इसाप से हम डालेंगे तो यहां लास्टिक की जो लंबाई है वो लगबग तीन साड़े तीन इंच है तो उतनी ही ले ले लेंगे तो देखें यह साड़े तीन इंच की लंबाई पर लास्टिक आई है तो इसमें से भी साड़े तीन इंच की लंबाई कट कर लेंगे जो लास्टिक की चोड़ाई है वो quarter inch है यहनी पतली ही लास्टिक लेनी होगी अब लास्टिक को हमने यहाँ इसके बराबर से मिला कर रखना है और जितना extra fabric है इसके उपर overlap करेंगे 2-3 सिलाई लगा कर पका कर देंगे और लास्टिक को पीछे तक खीचेंगे जहां तक हमारा back वाला part है और end में भी सिलाई को 2-3 लगा कर लॉक कर देंगे इसी के साथ हमारा inner cap बिल्कुल ready हो गया है अंदर की तरफ जो थोड़ा सा extra fabric है आप चाहें तो इसको इस तरह से trim भी कर सकते हैं जैसा कि आप वीडियो के स्टार्टिंग में ही देख चुके हैं ready made cap जो था हमारा और ये red वाला cap है इसमें कोई भी फरक नहीं है बिल्कुल सेम हमारा cap उसी तरह से बना है और पूरी वीडियो में मैंने black cap के according ही measurement लेकर जितना भी cutting stitching था उसी के हिसाब से किया है तो उम्मीद करती हूँ जो भी इस वीडियो को देखेगा वो आसानी के साथ इस तरह का cap रेडि कर सकता है अगर आपको और inner cap के design या फिर instant हिजाब के design देखने हैं तो आप मैंने channel पर विजिट करें और description box and pin comment भी check कर सकते हैं वहाँ से आपको काफी सारे instant हिजाब और inner cap के design मिल जाएंगे और ये जो दो वीडियो हैं ये भी काफी useful है इन पर भी click करके आप इनको देख सकते हैं थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो